नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया को अपने फ्यूचर के फाइटर जेट के लिए लोकली ही Fighter Jet Engine डेवलप करना है और इसके लिए एक जॉइंट वेंचर भी शुरू किया जा सकता है और संभावना जताई जा रही है कि ब्रिटेन की कंपनी रोल्स रॉयस या फिर फ्रांस की कंपनी Safran इंजन के साथ में यह जॉइंट वेंचर शुरू हो सकता है। और अभी दोस्तों सूचना ये आ रही है कि जल्द ही इस इंजन का निर्माण शुरू हो सकता है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों खबर आ रही है फ्रांस से और वो ये है कि फ्रांस की इंजन बनाने वाली कंपनी Safran और इंडिया की इंजन बनाने वाली कंपनी यानी कि जो हमारी डीआरडीओ का ही एक पार्ट है गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट यानी कि GTRE, जो कावेरी इंजन के ऊपर काम करती आ रही थी, अब वो और Safran दोनों मिल के फाइनल राउंड की टॉक शुरू करेंगे। यानी कि दोस्तों जल्द ही कोई डिसीजन लिया जा सकता है इस नए 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट क्लास के इंजन के ऊपर। और बताया ये जा रहा है कि राफेल को पावर देने वाला इंजन M88 जो कि दोस्तों Safran ने बनाया है, उसी का कोर लिया जा सकता है, यानी कि इसी के ऊपर बेस्ड होगा हमारा नया Fighter Jet Engine. और इसे एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट यानी AMCA के अंदर सबसे पहले इस्तेमाल किया जाएगा, जो इंडिया का डेवलप किया गया फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट होगा। और इससे पहले दोस्तों मैंने आपको बताया था कि एडीए यानी कि एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के डायरेक्टर जनरल ने बताया था कि AMCA प्रोग्राम एसपीवी मॉडल के ऊपर होगा, यानी स्पेशल पर्पस व्हीकल डेवलप किया जाएगा प्राइवेट प्लेयर के साथ में मिलके, और इसके अंदर बड़ी हिस्सेदारी प्राइवेट प्लेयर की ही होगी। और अब दोस्तों जो इंजन विकसित किया जाएगा 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट क्लास का, इसके अंदर क्षमता होगी कि ये इंडिया का जो एनवायरनमेंट है, स्पेशली हॉट ह्यूमिड, और इसके अलावा बहुत से ऐसे भी एरिए हैं कि जहां पर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर लो भी होता है, तो वहां पर यह काम कर सकेगा। और AMCA के अंदर पूरी क्षमता होगी हर तरह के वेपन सिस्टम को ले जाने की। और आने वाले समय में इस इंजन का इस्तेमाल हमारे तेजस फाइटर जेट के अंदर भी किया जा सकेगा और नेवी के लिए बनाए जा सकने वाले twin engine deck based fighter jet के ऊपर भी किया जाएगा। और दोस्तों आपको बता दें कि GTRE ऑलरेडी कावेरी इंजन के ऊपर बहुत ज़्यादा काम कर चुका है और जब ये इंजन पूरी तरह से पास नहीं हुआ था उसके बाद भी ये उसके ऊपर काम करता आ रहा है और बहुत सी नई टेक्नोलॉजी भी डेवलप की गई है, वैलिडेट की गई है। केवल इसके कोर को बदला जाएगा, यानी कि जो फ्रांस से मदद ली जाएगी उनकी कंपनी से, वो बेसिकली इसके कोर को बदलने के लिए जो मेन फीचर होता है इंजन का, जिसके ऊपर इंजन डेवलप किया जाता है, उसे ही बदलने के लिए और 110 किलो न्यूटन थ्रस्ट पावर को देने के लिए किस तरह से इसे इस्तेमाल किया जाए, केवल वही नो हाउ मालूम किया जाएगा। और Safran पहले भी कावेरी इंजन प्रोजेक्ट को देख चुका है, जब हमारी कोशिश थी कि फ्रांस से मदद लेके इस इंजन को आगे बढ़ाया जाए, तो ऐसे में उसे भी इसके बारे में काफ़ी कुछ पता है। और इस प्रोजेक्ट के अंदर इंडिया की बहुत सी प्राइवेट सेक्टर की कंपनीज भी हिस्सा लेंगी और डीआरडीओ की जो डेवलप टेक्नोलॉजी है वे भी उन्हें ट्रांसफ़र की जाएगी ताकि जल्द से जल्द इस इंजन के काम को भी पूरा किया जा सके।
तो ऐसे में दोस्तों ये बहुत बड़ी खबर है और हमें इंतजार रहेगा कि दोनों कंपनीज क्या फैसला लेती है और इस इंजन का निर्माण कब शुरू होता है। धन्यवाद, जय हिंद।